जैपूर एपोच का एक वीडियो इस वक्त तेजी से इंटरनेट पर वाइरल हो रहा है। CISF कर्मी पर हाथ उठा दिया। इस वीडियो के आने के बाद से ही हर तरफ हड कम बच गया है। दोनों तरफ से बयान बादी चल रही है। पर पहुची थी। इस दोरान उनकी भी ज्यूटी एपोच पर ही थी। गिरिराज ने कहा कि अनुरादा जैपूर एपोच के अंदर एयर साइट में वहिकल गेट से एंट्री करना चाहती थी। इस पर उन्होंने उसे रोक लिया और स्क्रीनिंग कराने के ले कहा। हाला कि क्रू मेंबर ने महिला स्टाफ नहीं होने का हवारा दिया और स्क्रीनिंग करवाने से मना कर दिया। इसके बाद गिरिराज ने एपोच कंट्रोल के अधिकारियों को वायलेस पर मैसेज भेज कर महिला स्टाफ को बुलाने के लिए कहा। बस इसी बात पर क्रू में पर भड़क गई और उन्हें जोर का चाटा जड़ दिया वह दूसरे ओर रिपोर्ट की माने तो एरलाइन्स कंपनी स्पाइस जेट का बयान भी सामने आया है कंपनी ने कहा कि स्पाइस जेट की फीमिल सिक्योर्टी स्टाफ के पास ब्यूरो ऑफ सिविल एविएशन सिक्योर का जारी किया हुआ वैलिट एपोर्ट एंट्री पास था इतना ही नई स्पाइस जेट ने ये भी कहा कि उनकी फीमिल स्टाफ के साथ सीएस एफ के ऑफिसर ने बुरा विहवार किया है और अबद्र भाशा का भी प्रियोग किया है स्पाइस जेट महिला के साथ में होई यौन उत्पीरन के मामले में कानूनी कारवाई करेगी और इस संबन्द में लोकल पुलिस में शिकायत भी दी है स्पाइस जेट का ये भी कहना है कि वो अपनी फीमिल स्टाफ के साथ मजबूती के साथ खड़े होए हैं और उनकी हर तरह से मदद करेंगे फिलहाल ये वीडियो तेजी से वैरिल हो रहा है आपका क्या कहना इस वीडियो में हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रू बताएगा साथी बॉलिवट और टीवी से जुड़ी हर अपडेट के लिए देखते रहे ये फिल्मी बीट अगर आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक में देख रहे हैं तो प्लीज हमें फॉलो करें अगर आप हमें देखते रहे हैं जब देखते रहे हैं तो जर्मी बीट विल्मी बीट शेया हैं